फाइनली गाइस आज का वीडियो क्यू वीडियो होने वाला है, जहां पे हम आपके सवालों के जवाब देने वाले हैं कि आपका पैसा कब तक आएगा और किसका पैसा नहीं आने वाला है। तो आज के वीडियो में हम सब डिटेल से जानेंगे। इसके साथ साथ गाइस दो ऐसे स्टेटस वाले बच्चे हैं जिनका पैसा आने से कोई भी नहीं रोक सकता है, जो मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीटली बताने वाला हूं। तो प्लीज़ आप वीडियो को स्किप करके मत देखना, ओके। अब गाइस यहाँ पे हमारे पास जो लेटेस्ट कमेंट है यहाँ पे देख पाएंगे आप सब, एक बच्चे यहाँ पे बोल रहे हैं कि आज मेरी भी scholarship आ गई है छप्पन हज़ार चार सौ रुपये बीटेक थर्ड ईयर की। और गाइस मैं आपको लगातार बोल रहा हूँ कि पैसा आने का जो सिलसिला है वो लगातार चल रहा है, इसमें कोई भी डाउट्स नहीं है, जो मैं आपको लाइव प्रूफ दिखा भी रहा हूँ। तो आज की डेट में भी पैसा यहाँ पे आया है, जैसा कि आप यहाँ पे साफ साफ देख सकते हैं। अब गाइस यहाँ पे जस्ट हम नीचे यहाँ पे आते हैं, बच्चे बोल रहे हैं कि BSc first year final year वालों को कब मिलेगा स्मार्टफोन एंड टैबलेट। तो गाइस यहाँ पे गवर्नमेंट तो आपके लिए वादा की है स्मार्टफोन और टैबलेट देने के लिए, लेकिन ऐसा पॉसिबल होना दिख नहीं रहा है। और गाइस आपको मैं बता दूं कि गवर्नमेंट अगर वादा जो कर रही है उसको मतलब कि पूरी तरह से उस पर सॉरी गाइस पूरी तरह से उस पर अग्रसरित नहीं है, उस पूरी तरह से उसको उसको कंप्लीट करने के तैयारी में नहीं है, फिराक में नहीं है, ऐसा हम बोल सकते हैं। क्योंकि गाइस क्या होता है कि गवर्नमेंट ने पिछले ईयर्स वादा किया था कि मैं एक करोड़ बच्चों को यूपी में फ्री टैबलेट एंड स्मार्टफोन दिया जाएगा। बट गाइस क्या होता है कि 2020-22 में मात्र जो फाइनल ईयर के छात्र थे, मैक्सिमम छात्रों को UP free tablet and smartphone योजना का मिला था। उसके बाद गवर्नमेंट वादा करती है कि अब ये जो डिस्ट्रीब्यूशन जो ये डिस्ट्रीब्यूशन होने वाला है इसको डिवाइड करके बांटा जाएगा, मतलब कि जो ये जो सेकेंड ईयर में छात्र हैं, जो जब वो फाइनल ईयर पहुंचेंगे तब उनको मिलेगा, ऐसा गवर्नमेंट वादा करती है। लेकिन इस बार ऐसा भी कोई वादा पूरा करता नहीं दिख रहा है गवर्नमेंट। और गाइस मैं आपको बता दूं, कोई भी योजना गवर्नमेंट ला रहा है उस पर खरा नहीं उतर रहा है यूपी गवर्नमेंट का, ये हाल काफ़ी ख़राब है। इसको लेकर गाइस अगर हम बात करें तो बहुत गंदा सीन चल रहा है, क्योंकि UP scholarship वाले केस में ही क्या हो रहा है कि हर साल क्या होता था कि 20 मार्च तक या फिर 10 मार्च तक सभी के पैसे आ जाते थे, बट इस बार ऐसा कुछ भी पॉसिबल नहीं हुआ है। मात्र गाइस अगर हम परसेंटेज वाइज बात कर ले तो 20 परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिनको अभी तक छात्रवृत्ति का लाभ मिल सका है, अदरवाइज सभी बच्चे परेशान हैं, किसी का स्टेटस में प्रॉब्लम है, किसी का वेरीफाई है तो उनका पैसा नहीं आया है। तो यहाँ पे ऐसा भी प्रॉब्लम चल रहे हैं जो गवर्नमेंट आपके साथ बहुत गलत कर रही है, और इसके लिए आप खुद जिम्मेदार हो। अगर आप खुद के लिए स्टैंड नहीं ले सकते हो तो यहाँ पे आपका ही लॉस होगा। बच्चे यहाँ बोल रहे हैं यूपी में काव मिलेगा, तो गाइस यहाँ पे सच में यूपी में काव मिलेगा ऐसा कुछ भी दिख नहीं रहा है। अब हम इस पर क्या ही बात करें, यहाँ पे एक बोल रहे हैं यहाँ पे you uplet let's see hope so. अब हम इनको होप सो बोल सकते हैं, let's see बोल सकते हैं, अब बोल सकते हैं, हम इसको क्या बोले, ये गजब गजब का सीन है।
अब यहाँ पे गाइस क्या है, एक बच्चे बोल रहे हैं कि भाई डी फार्मा की कब आएगी, दिसंबर में वेरीफाई है, ओबीसी कैटेगरी है, पचपन परसेंटेज ट्वेल्थ में कब तक आ सकती है। तो गाइस यहाँ पे इनका फिफ्टी फाइव परसेंटेज इनका है, ट्वेल्थ में था। और गाइस मैंने आपको कई बार बोला है कि गवर्नमेंट साहब साहब एक क्राइटेरिया फिक्स करी है कि अगर आपका सिक्सटी परसेंटेज से ऊपर नंबर होगा तो आप scholarship के लिए एलिजिबल हैं, आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जब बजट बचेगा तो आपको इसका बेनिफिट दिया जाएगा। अगर आपका पचपन परसेंटेज है तो गाइस आप वेट कर लोगे, अगर बजट बचता है तो आपको इसका बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज आपका कोई भी चांस नहीं है। क्योंकि गाइस आपको पता है कि अभी जिनका वेरीफाई है, जो पूर्ण रूप से वेरीफाई है, उनका पैसा तो आ ही नहीं रहा है। तो आप फिफ्टी परसेंट परसेंटेज आपका है तो यहाँ पे इस केस में आपका आना बहुत कम चांस है, बट आप वेट कर लेना। अगर आपका वेरीफाई है तो आपका स्टेटस क्या है ना, सिक्सटी परसेंटेज का इशू अपडेट होने के बाद शो करने लग जाएगा, ऐसा आप देख सकते हो। अब यहाँ पे बच्चे बोल रहे हैं सर श्रावस्ती, सॉरी ये बोल रहे हैं श्रावस्ती से हूँ, बीटेक थर्ड ईयर कब आएगा माइनॉरिटी का। तो गाइस आपने देखा होगा अभी मैंने जो कमेंट पिक किया था एक, जहाँ पे एक बच्चा बोल रहा है कि मैं आ, मेरा पैसा आ गया है, तो वो थे आपके ओबीसी कैटेगरी के थे या फिर वो थे आपके जो माइनॉरिटी में थे वो, तो सॉरी वो आपके जनरल में रहे होंगे। तो बेसिकली इस क्या होता है कि पैसा आ रहा है बट माइनॉरिटी वाले बच्चों का नहीं आ रहा है, और ऐसा क्यों हो रहा है ये भी एक पॉइंट है गवर्नमेंट के लिए। हम सवाल कर सकते हैं कि आखिर में ये पैसा क्यों नहीं आ रहा है, आखिर माइनॉरिटी वालों के साथ ऐसा अन्याय गवर्नमेंट क्यों कर रहा है। ओके, अब गाइस यहाँ पे हमारे पास कुछ ऐसे भी कमेंट हैं कि सर आ, ये बोल रहे हैं कि मेरी अभी scholarship नहीं आई है, B A third year semester verified है। तो गाइस अगर आपका वेरीफाइड है तो आप वेट कर लो, ट्वेंटी फाइव फरवरी सॉरी मार्च तक आपका पैसा आ सकता है। अब ये बोल रहे हैं कि अभी नहीं आ रहा है scholarship, थर्टी वन तारीख को आएगा। तो बेसिकली गाइस आपने नोटिस पढ़ा है तो नोटिस के रिगार्डिंग आप चल रहे हो, तो हाँ आपका भी कहना सही है, थर्टी वन मार्च तक सभी का पैसा आने वाला है। अब ये बोल रहे हैं कि थर्टी वन तक आएगा या सबको मालूम है, उस पर वीडियो क्यों बनाते हो, कुछ अपडेट मिले तो बताओ। तो बेसिकली क्या होता है कि थर्टी वन को आपका पैसा आने वाला है, अगर आपको पता है तो आप थर्टी वन तक वेट कर लो, वीडियो को मत देखो अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो। और यहाँ पे गाइस लेटेस्ट कमेंट क्या है, लखनऊ की कब तक आएगी ये बच्चे बोल रहे हैं, और यहाँ पे बोल रहे हैं कि जनरल वालों की कब तक आएगी। एंड यहाँ पे जस्ट हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे अलीगढ़ के बताओ जब कब आएगा। तो मतलब कि यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज बात कर ले तो सभी डिस्ट्रिक्ट को मैं इतना ही रिकमेंड करूँगा, अगर आपका स्टेटस वेरीफाई हुआ है, मार्च में वेरीफाई हुआ है, तो इस केस में आपको 31 मार्च तक वेट करना पड़ेगा। और गाइस अगर आपका वेरीफाई है, आपका कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है जिसको गवर्नमेंट पॉइंट करे, तो आपका पैसा नहीं आ सकता है। एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पे एक स्टेटस देख सकते हो, यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ वेट, यहाँ पे तो गाइस यहाँ पे आपको स्क्रीन पे एक latest status दिख रहा होगा कि verify recommended by district scholarship committee इनका शो कर रहा है और इनके में ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है जिससे गवर्नमेंट इनको अपॉइंट करेगा और पैसे न देने की बात कर सकता है। गाइस इसमें देखिए आपको पता होता है कि बहुत से बच्चे क्या होते हैं, वो सेकेंड ईयर में चले जाते हैं या फिर फाइनल में चले जाते हैं, तो उनके जो रिजल्ट है वो नहीं आए होते हैं, तो रिजल्ट की वजह से भी प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है उनको। लेकिन अगर आप फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट ईयर के छात्र हो, आपका स्टेटस वेरीफाई है, तो इस केस में आपका पैसा आने के लिए कोई भी नहीं रोक सकता। मैं श्योर हूँ कि अगर आप फर्स्ट ईयर के छात्र हो तो आपका पैसा हंड्रेड परसेंटेज गारंटी के साथ आएगा। यहाँ पे आपका पैसा आने से कोई भी नहीं रोक सकता अगर आपका स्टेटस वेरीफाई है तो। तो गाइस यहाँ पे आज के लिए बस इतना था। और अगर आपको अपना पैसा चेक करना हो, और मैं आपको डेली बता रहा हूँ छात्रवृत्ति वाला जो पैसा है वो लगातार आ रहा है, तो आपको बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम पे विजिट करना होगा। विजिट करते ही यहाँ पे बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम की ऑफिशियल साइट पे क्लिक कर देना। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने नया इंटरफेस ओपन होकर आएगा। आपको सिंपल में नीचे यहाँ पे आ जाए। जैसे आप यहाँ पे नीचे आते हो तो यहाँ पे है इस UP scholarship status 2022-23 यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करके आप सब अपने पेमेंट को इजीली चेकआउट कर सकते हैं। तो फटाफट से यहाँ पे आओ, यहाँ पे पेमेंट चेक कर लो। अगर आपका पैसा आता है तो प्लीज़ कमेंट करके आप बता देना कि सर मेरा पैसा आ गया, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में और से बच्चों को बता सकूँ। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे scholarship status P F M S. तो फटाफट से यहाँ पे विजिट करके क्लिक करके अपने पेमेंट को इजीली चेकआउट करो। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई क्वेश्चन होगा कमेंट कर देना। चैनल पे नए हो तो फिर गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। यहाँ पे आप सब आकर अपने पेमेंट को चेकआउट भी कर लेना। तो बाय बाय, टेक केयर।